नमस्कार दर्शकों, heritage Darpan gatha Rajasthan ri में मैं आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। मैं हूँ पूजा सिंह। दर्शकों, जोधपुर के लोकप्रिय महाराजा हनुमत सिंह जी की विमान दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी और जयपुर में गोलियां चल गई थी। कैसे गोलियां चली, क्यों गोलियां चली, इस बारे में जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार श्री जितेंद्र सिंह जी शेखावत। सर, ये वहां मृत्यु हुई, यहाँ गोलियां चली, ये क्या हुआ ऐसा?
आज़ादी के बाद ऐसा ही माहौल हुआ था। जोधपुर के महाराजा के प्रति जनता का अगाध प्रेम था। आज़ादी के बाद जोधपुर के दिवंगत और लोकप्रिय महाराजा हनुमत सिंह ने कांग्रेस के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। उन्नीस सौ बावन का पहला आम चुनाव आया, तब हनुमत सिंह ने लोकसभा और विधानसभा में अपने उम्मीदवार खड़े किए और खुद ने लोकसभा के लिए जोधपुर और विधानसभा के लिए सरदारपुरा से पर्चा भरा और उनके खिलाफ मुख्यमंत्री जयनारायण व्यास खड़े हुए थे। हनुमत सिंह 26 जनवरी उन्नीस सौ बावन को हवाई जहाज से, हवाई जहाज को खुद ही चला करके, छोटा विमान था उनके पास में, माधो सिंह भैंसवाड़ा का प्रचार करने के लिए सिरोही की तरफ जा रहे थे, तो रास्ते में पाली के पास में टेलीफोन के खंभे से उनका विमान टकरा गया और टकरा जाने से विमान पूरा जल गया और मृत्यु की सूचना जब आकाशवाणी पर मिली तो राजस्थान के लोगों ने ये समझा कि उनकी यहाँ की सरकार ने षड्यंत्र से हत्या करवाई है और ये बवाल मच गया पूरे राजस्थान भर में कि महाराजा की आखिर उनकी हत्या क्यों की गई और जगह-जगह हड़तालें हो गई।
लेकिन सर, वो तो जो महाराजा थे वो तो जोधपुर के थे, तो फिर ये जयपुर में गोलियां चलने का क्या कारण था?
इस बारे में आईएएस रहे ओंकार सिंह जी बाबरा ने महाराजा की अंतरकथा नाम से एक पुस्तक लिखी है और उस पुस्तक में लिखा है कि दुर्घटना में महाराजा साहब का देहावसान हुआ तो पूरे राजस्थान में हड़तालें हो गई। 28 जनवरी उन्नीस सौ बावन को जयपुर के लोगों ने उनको श्रद्धांजलि देने के लिए चांदपोल से एक जुलूस निकाला। शाम को यह जुलूस शुरू हुआ और चांदपोल के रामचंद्र जी के मंदिर से यह जुलूस शुरू हुआ था। हनुमान सिंह जी का चित्र एक कार के आगे रखा हुआ था। कई लोग आगे मुंडन करवाए हुए थे, भजन कीर्तन करते हुए लोग चल रहे थे। उस समय बहुत अच्छे विख्यात नेता थे श्यामलाल वर्मा, रूपचंद लूणिया और गुलाबचंद काला। प्रमुख व्यापारी थे, उसमें जागीरदार थे, वकील थे, ज्यादातर विद्यार्थी थे जिनमें रोष था। और वो जब जुलूस आगे बढ़ने लगा तो पुलिस ने वहां पर धारा एक सौ चौवालीस।
लगा दी। फिर भी जुलूस आगे बढ़ता रहा। पुलिस ने घुड़सवार पुलिस ने मार्ग रोक दिया। एसपी ने आकर के कहा आगे नहीं बढ़ सकते। राजस्थान का चीफ सेक्रेटरी विश्वेश्वर कर और पुलिस आईजीपी मिश्रा माणक चौक थाने में बैठे थे। नगर दंडनायक जीवन सिंह जी थे, जिन्होंने कहा कि इस जुलूस को आप माणक चौक की तरफ नहीं ले जा करके रामनिवास बाग में ले जाएं, लेकिन वो लोग नहीं माने और हनुमत सिंह जिंदाबाद, हनुमत सिंह की जय, कांग्रेस मुर्दाबाद, हत्यारी सरकार मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए जुलूस माणक चौक की तरफ बढ़ने लगा। वहां श्रद्धांजलि और शोक प्रस्ताव उनको पारित करना था। पुलिस ने रोका तो जनता भड़क उठी, पुलिस पर पत्थर फेंके। एक पत्थर है वो डीएसपी भंडारी साहब को लगा। आईजीपी सरदार सिंह बिंद्रा थे, उन्होंने गोली कांड का आदेश दे दिया। गोलियां चली, धाएं धाएं गोलियां चलने लगी। पहली गोली है वो नारायण पटेल को लगी और नारायण पटेल काला झंडा लेकर के आगे आगे चल रहा था। गोलीकांड में तीन जनों की मृत्यु हुई और अट्ठाईस जने घायल हुए। मरने वालों में हिंदूपुरा का रहने वाला छात्र था गोवर्धन सिंह और इसके अलावा रिंगस के नेमीचंद सोनी और पुरुषार्थी चेलाराम पंजाबी की मृत्यु हो गई। नारायण पटेल के पांव में गोली लगी लेकिन वो बच गए। जोधपुर में तीन दिन तक लगातार हड़ताल रही। मृत्यु के बाद चुनाव परिणाम आए तो उनमें वो जीत गए थे। ये बवाल कई दिनों तक पूरे राजस्थान भर में छाया रहा और हनुमत सिंह ने जो प्रत्याशी खड़े किए थे उनमें ज्यादातर सारे जीत गए उनकी डेथ के बाद में भी। इससे ये पता लगता है कि राजा हनुमत सिंह के प्रति राजस्थान ही नहीं पूरे देश की जनता में कितना जबरदस्त स्नेह, प्रगाढ़ स्नेह था, ये इस घटना से हमें पता लगता है।
बेहद रोचक जानकारी दी सर आपने। तो दर्शकों, इस प्रकार के दिलचस्प किस्से हम आपके लिए लाते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलना और हमारा ब्लॉग heritage Darpan को भी देखना मत भूलना, जो कि www.heritagedarpan.com पे सभी गांव श्रृंखला वाइज उपलब्ध है। पूरी कोशिश है हमारी अपलोड करने की। धन्यवाद।